सो, सबसे पहले हम बात करेंगे वरुण बेवरेज लिमिटेड के बारे में, यानी कि vbl share के बारे में। अगर हम आज के दिन की बात करें तो इस कंपनी में एक बहुत ही शानदार पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आया है। सो डायरेक्टली उस न्यूज़ के ऊपर जाने से पहले अगर आप स्टॉक की कुछ परफॉर्मेंस की बात करें, अगर आप कल के दिन की परफॉर्मेंस को देखोगे तो कल के दिन लगभग हमें हाफ परसेंट के आसपास की करेक्शन देखने को मिला था। लेकिन पिछले पाँच दिन की परफॉर्मेंस को देखोगे तो आपको नेट एक सौ एक परसेंट की तेजी देखने को मिलेगा। एक मंथ में तीन साढ़े तीन परसेंट, सिक्स मंथ की बात करें तो फिफ्टी से लेकर फिफ्टी सिक्स परसेंट, और साल भर की बात करें तो साल भर में भी स्टॉक ने कमाल के परफॉर्मेंस दिखा है, मतलब एक सौ ग्यारह परसेंट के रिटर्न। और पाँच साल में देखोगे तो पाँच साल में तो इसने और भी शानदार परफॉर्मेंस दिखा है, मतलब हज़ार हज़ार ग्यारह सौ ग्यारह सौ परसेंट के प्रॉफिट। और आप इसके परफॉर्मेंस को भी देख सकते हो, ऐसा लगेगा ही नहीं कि स्टॉक ने जो इतने रिटर्न बना के दिया वो एक तरफा बना के दिया और स्टॉक कभी ऐसा गिरा ही नहीं है। मतलब ऐसा लगता है कि स्टॉक कभी गिरा ही नहीं, सिर्फ एक तरफा भागा है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसके बीच में भी आप स्टॉक ने बहुत बड़ा करेक्शन दिखाया। सबसे बड़े करेक्शन आपको 2020 में देखने को मिलेगा। उसके बाद भी स्टॉक ने करेक्शन दिखाया, बट उसके बाद जो करेक्शन रहा वो बहुत ही छोटे, लगभग अब बोल सकते हो इसके जो मैक्सिमम करेक्शन रहता है दस बारह तेरह पंद्रह, मतलब इसी प्रकार के बारह तेरह परसेंट के करेक्शन रहता है बीच बीच में। और जैसे ही स्टॉक में इतने बड़े करेक्शन आता है दस परसेंट बारह परसेंट पंद्रह परसेंट, अगर आप, आप बाय नहीं करोगे तो कोई बड़े इन्वेस्टर आ जाएगा बाय करने के लिए। और जैसे ही बाइंग आता है स्टॉक में अगेन कम बैक आना शुरू, और स्टॉक में फिर अपना जो रैली है वो रैली हमें कंटिन्यू देखने को मिल जाते हैं। यानी कि पिछले अभी तक जो vbl के पिछले पाँच साल की परफॉर्मेंस रहा वो बहुत ही कमाल की रहा और बहुत ही स्मूथली रहा। सिर्फ ऐसा नहीं कि vbl ने सिर्फ पाँच साल में हज़ार परसेंट ग्यारह सौ परसेंट के प्रॉफिट बना के दिया, और भी बहुत सारे आपको स्टॉक देखने को मिल जाएंगे जिन्होंने हज़ार के दो हज़ार परसेंट के रिटर्न बना के दिया। बट उसकी अगर आप परफॉर्मेंस को देखोगे चार्ट पैटर्न को, तो आपको बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन देखने को मिल जाएगा। मतलब अप्स एंड डाउन करते करते स्टॉक ऊपर जाता है, बट इसकी परफॉर्मेंस को देखोगे तो उसके कंपेयर में आपको बहुत ही स्मूथली देखने को मिल जाएगा। मतलब किसी के पास अगर vbl स्टॉक है, अगर बाजार में भूकंप भी आ जाता है तब भी उसको ज़्यादा पैनिक नहीं होता है, क्योंकि ये स्टॉक बाजार में बहुत गिरावट भी होता है तब भी ये स्टॉक ज़्यादा करेक्शन नहीं दिखाते, बहुत ही स्मूथली चलने वाले स्टॉक हमें देखने को मिल जाते हैं। और अभी तक जो स्टॉक ने इतने कमाल के परफॉर्मेंस दिखा है एक तरफा बहुत ही स्मूथली, इसके पीछे का जो रीज़न है वो कंपनी खुद है। अगर आप कंपनी के परफॉर्मेंस को देखोगे तो कंपनी के बिजनेस ही इतने यूनिक है, इतने कमाल के है, और जिसकी वजह से कंपनी के परफॉर्मेंस भी कमाल के रहता है, कंसिस्टेंसी रहता है, तो उसके हमें इम्पैक्ट हमें स्टॉक प्राइस में देखने को मिल जाता है। तो अभी तक तो कंपनी के परफॉर्मेंस कमाल के रहा, बट आज के दिन जो एक न्यूज़ निकल के आया उसकी वजह से ये जो परफॉर्मेंस है अभी तक बना हुआ है, ये परफॉर्मेंस आने वाले लॉन्ग टाइम में भी आपको इसी प्रकार से स्मूथली और कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल सकता है। सो वो कौन सी न्यूज़ है, तो चलते हैं हम डायरेक्टली उस न्यूज़ के ऊपर। तो न्यूज़ आप देख सकते हो कि कंपनी वरुण बेवरेज की बात करें टू इंक्रीज करने जा रहे capacity, strengthen distribution this summer. तो आपको पता है जो कंपनी के बिजनेस मॉडल है सॉफ्ट ड्रिंक से रिलेटेड, तो जो भी इनके जिस प्रकार के प्रोडक्ट है वो ज़्यादातर आपको समर में देखने को मिलेगा। तो समर में, इस समर में कंपनी अपने कैपेसिटी को और भी इंक्रीज करते हुए आपको देखने को मिल जाएगा।
जो कि आप देख सकते हो कि वन ऑफ द लार्जेस्ट जो बॉटलर है पेप्सिको का, वो प्रोडक्ट आउटसाइड द यूएस तो प्लान करे to focus on grow its production capacity in juice and value added dairy product में इन कैलेंडर ईयर इसी साल आपको देखने को मिल जाएगा। और ये जो आपको कमीशन देखने को मिल जाएगा, जो न्यू प्रोडक्शन फैसिलिटी रहेगा वो दोस्तों आपको टोटल सिक्स एग्जिटिंग आपको लोकेशन में देखने को मिल जाएगा। उनके नाम भी मेंशन है, आप उनके नाम भी देख सकते हो। अगर हम बूंदी राजस्थान की बात करें और जबलपुर मध्य प्रदेश की बात करें, और भी बहुत सारे आपको इनके टोटल सिक्स आपको लोकेशन में देखने को मिल जाएगा। तो ये न्यूज़ कैसे, ऑब्वियसली दोस्तों कोई भी कंपनी, सिर्फ मैं vbl की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी कंपनी अगर अपने कैपेसिटी को इंक्रीज करता है तो उस कंपनी के लिए शॉर्ट टाइम के साथ साथ लॉन्ग टाइम के लिए वो और भी शानदार पॉजिटिव न्यूज़ होता है। क्योंकि कोई भी कंपनी अपना कैपेसिटी इसलिए इंक्रीज करता है ताकि उनको लगता है कि आने वाले टाइम में उस जगह से उनको बहुत अच्छा खासा डिमांड आएगा, उसी की वजह वो उस जगह पे अपने कैपेसिटी वो ज़्यादा इंक्रीज करता है। तो अगर डिमांड आएगा, अगर कैपेसिटी इंक्रीज किया तो डिमांड आएगा, डिमांड आएगा तो सेल्स ग्रो होगा, सेल्स ग्रो होगा तो प्रॉफिट, प्रॉफिट तो ईपीएस, तो ऑटोमेटिक उसका इंपैक्ट हमें स्टॉक प्राइस में देखने को मिल जाएगा। अभी तक तो कमाल के परफॉर्मेंस दिखा है और आने वाले टाइम में भी आपको स्टॉक में इसी प्रकार के परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। और जैसे मैंने कहा कि जो स्टॉक ने इतने कमाल की स्मूथली परफॉर्मेंस दिखा है उसके पीछे का जो रीजन है वो कंपनी खुद है। कंपनी के साल भर साल के परफॉर्मेंस को देखोगे तो अगर आप 10-12 साल के डेटा को देखोगे तो 2012 में कंपनी के इनकम थे 1800 करोड़, फिर 2100, 2500, हर साल कंपनी ने बहुत ही कमाल की ग्रोथ दिखाई। अब वो सेल्स जो कि एक आज से 10-12 साल पहले सिर्फ 1800 करोड़ हुआ करता था, अब वो इंक्रीज होकर सीधा 16,000 के ऊपर हमें जाते हुए देखने को मिल रहे हैं। और सेम प्रॉफिट को भी देखोगे, एक टाइम पे डबल डिजिट में प्रॉफिट था, उसके बाद आप देख सकते हो कि बहुत ही कंसिस्टेंसी आप वो प्रॉफिट इंक्रीज होकर सीधा 2000 करोड़ के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट हमें जाते हुए देखने को मिला। तो मतलब तो ऑब्वियसली स्टॉक में जो परफॉर्मेंस दिखा है उसके पीछे का रीजन है कि कंपनी के परफॉर्मेंस भी बहुत ही कमाल के रहा है। और अगर आप सेक्टर को देखोगे तो जो फूड प्रोसीडिंग जो इंडियन है दोस्तों एफएमसीजी में, उसमें भी कंपनी आपको नंबर वन पे देखने को मिल जाएगा, लगभग पौने दो लाख करोड़ के मार्केट है। और उसके नीचे आने वाली जो कंपनी वो भी कुछ खास नहीं है, एक पच्चीस हज़ार करोड़ का है, दूसरा तेरह हज़ार करोड़ का, मतलब बहुत ही छोटी छोटी कंपनी है। तो ये भी एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है इस कंपनी के लिए। और जिसके चलते आपने देखा कि जब से इसके लिस्टिंग हुआ 2016 में, तब से लेके कुछ ही सालों में इसने 2000% के शानदार रिटर्न बना के दिए। एक टाइम पे ये मिड कैप थे, अभी आपको 2 लाख करोड़ के ब्लू चिप कंपनी देखने को मिल जाएगा। और जैसे कहा कि ज़रूरी नहीं कि 2 लाख के ब्लू चिप कंपनी तो आगे ग्रोथ नहीं रहेगा, अगर कंपनी ऐसे अपने कैपेसिटी इंक्रीज करता रहा, अपने बिजनेस को एक्सपांड करता रहा, तो आपको ये भी एक मिड कैप जैसे भी रिटर्न बना के दे सकता है। और अच्छी पॉइंट है कि ये स्टॉक अगर आपके पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक होता है तो आपके पोर्टफोलियो को बहुत ही बैलेंस बना के रखता है। बाकी दूसरा स्टॉक कैसा है, रिटर्न तो देता है कमाल के, पाँच पाँच साल में हज़ार परसेंट, दो हज़ार परसेंट, बट जब बाजार में गिरावट होता है तो गिरता भी उसी प्रकार से, बट ये स्टॉक रिटर्न तो कमाल की देता है, बट गिरावट के टाइम बहुत ही कम गिरावट दिखाता है। तो अगर आपके पास है नहीं तो आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर विचार कर सकते हो। अगर आपके पास है आप तो और भी लंबी अवधि के बारे में विचार कर सकते हो। स्टॉक जब भी सोलह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ के आसपास जाता है तब भी मैनेजमेंट कुछ ना कुछ बोनस जैसे एक्टिविटी भी हमें देते हुए देखने को मिल जाता है। शायद से इस बार भी अगर स्टॉक चला जाता है तो हो सकता है हमें कुछ ना कुछ फिर से भी कंपनी के मैनेजमेंट कुछ कॉर्पोरेशन देते हुए देखने को मिल सकता है। ये कोई गारंटी वाली स्कीम नहीं है, बट अभी तक के रिकॉर्ड देखा जाए तो कंपनी के मैनेजमेंट इस प्रकार के अनाउंसमेंट करता रहता है। बट आज ही तो कल स्टॉक अगर ऐसे प्रॉफिट दिखाए तो आज ही नहीं तो कल हमें दोबारा कॉर्पोरेशन जरूर मिलते हुए देखने को मिल सकता है। बट किसी के पास अगर है नहीं तो स्टॉक टॉप लेवल से नियर बाई नौ एग्जैक्टली देखोगे तो दस परसेंट डाउन है, तो क्या जाना चाहिए। देखो अगर आपको कंपनी अच्छी लगती है और बहुत लंबी अवधि विजन है आपका, बहुत लॉन्ग टाइम, तो चिप सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा स्टॉल में से आप अपना शुरुआत करके चल सकते हो, क्योंकि दस परसेंट गिरा है तो स्टॉक और भी इस लेवल से गिर सकता है। तो उस गिरावट का फायदा उठाने के लिए आपके पास कैपिटल होना चाहिए। तो इसीलिए जब भी बाय करो किसी भी स्टॉक को किसी भी लेवल पे, तो कोशिश करना कि स्टॉल में स्टॉल में बाय करो, क्योंकि स्टॉक कहाँ तक गिरेगा कहाँ तक भागेगा ये किसी को नहीं पता। लेकिन कंपनी बहुत सॉलिड है, आज नहीं तो कल ये अपना फिर एक ऑल टाइम हाई वो ज़रूर अचीव करेगा। तो अगर आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर डिसीजन ले सकते हो। अगला स्टॉक की बात करें और एक शानदार company happiest mind technology limited. Happiest mind की बात करें तो ये भी बहुत ही कमाल की कंपनी है, बट इसने अभी देखा जाए थोड़ा कुछ शॉर्ट टाइम या फिर थोड़ा लॉन्ग टाइम परफॉर्मेंस को देखा जाए तो अभी तक स्टॉक ने बहुत ही अंडर परफॉर्मेंस दिखा है। अगर हम साल भर की बात करें तो नेट तीन सौ तीन परसेंट डाउन, और मैक्सिमम भी देखोगे उनमें से अगर आप इस टॉप से देखोगे तो पौने तीन साल से स्टॉक ने सिर्फ एक तरफा नेगेटिव ही परफॉर्मेंस देखा, बहुत खराब परफॉर्मेंस देखा। मतलब जिस साइज की कंपनी, मतलब जिस प्रकार की कंपनी की साइज है, एक स्मॉल कैप मिड कैप जैसे, तो ऐसा होता है कि चलो एटलीस्ट जो mid cap small cap company रहता है वो तो एटलीस्ट एक कमाल के परफॉर्मेंस देना चाहिए। ब्लू चिप का मान सकते हैं कि दो दो साल तीन तीन साल स्टॉक चलते नहीं है, बट अल्टीमेटली ब्लू चिप अच्छी कंपनी भी हमें रिटर्न बना के दे देता है। बट इस स्टॉक एक मिड कैप स्मॉल कैप होने के बाद भी बहुत ही इसने खराब परफॉर्मेंस दिखा। बट ठीक है, जो मैनेजमेंट के साइड से गाइडेंस है कि इनका जो विजन है वो बहुत ही लंबा है, मतलब दो हज़ार तीस बत्तीस का, तो तब तक अगर आप होल्ड कर पाओगे, अगर आपने यहाँ पे भी बाय किया तो आपको यहाँ से भी बहुत बड़े रिटर्न आपको मिलते हुए देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि उसी प्रकार की कंपनी हमें उसी दिशा में बहुत ही एग्रेसिवली हमें काम करते हुए देखने को मिल रहे हैं। जैसे हाल ही में आपने देखा कि पंद्रह फेब को कंपनी ने एक बहुत बड़े कंपनी के साथ सुरो को इसके साथ एक बहुत बड़े पार्टनरशिप किया फॉर एआई पर्पज़ के लिए। तो एआई से रिलेटेड जो भी कंपनी काम कर रहा है अभी इतना बेनिफिट नहीं मिलेगा, लेकिन इस पार्टनरशिप के चलते, इस सेक्टर के चलते कम इस happiest minds को एक बहुत बड़ा बेनिफिट मिलते हुए लॉन्ग टाइम में आपको देखने को मिल जाएगा। और बाकी ये भी आपने देखा कि मैनेजमेंट ने एक बहुत बड़े अनाउंसमेंट किया कि वो सिक्स न्यू इंडस्ट्री लॉन्च करने जा रहे हैं, जिनमें आपको ये सारे देखने को मिल जाएगा। अगर हम सबसे पहले मैन्युफैक्चर इंजीनियरिंग यूटिलिटी की बात करें, हेल्थ केयर और साइंस देखने को मिल जाएगा, रिटेल सीपीजी लॉजिस्टिक देखने को मिल जाएगा, बीएफएसआई सेगमेंट और टेक मीडिया एंटरटेनमेंट भी देखने को मिल जाएगा। और इन सारे सेगमेंट को जो सिक्स इनके इंडस्ट्री है, हर एक इंडस्ट्री के लिए आपको एक एक अलग अलग डेडिकेट टीम भी वो रखते हुए देखने को मिल जाएगी, जिनके उन्होंने नाम भी साल साल में हमें लॉन्च करते हुए देखने को मिला था। और ये जो सारी चीज़ें वो कर रहे हैं, मतलब अगर हम बड़े बड़े कंपनी के साथ एआई से रिलेटेड पार्टनरशिप की बात करें, इस प्रकार के सिक्स इंडस्ट्री के हिसाब से अंग बात, मतलब जो एग्रेसिवली वो लगातार इस प्रकार के अनाउंसमेंट करते जा रहे हैं, उसके पीछे का उनका एक ही रीज़न है कि उनका टारगेट, उनका ये विज़न है कि 2031 तक उनका जो इनकम रहेगा वो 1 बिलियन के इनकम वो टारगेट लेके चल रहे हैं। तो ऑब्वियसली अगर जिस मतलब इसी पाथ पे कंपनी के मैनेजमेंट चल रहे हैं, कंपनी काम करते हुए देखने को मिल रहा है, तो देखेंगे धीरे धीरे क्या वो इस टारगेट को क्या वो अचीव कर पाएगा। चलो 2031 नहीं, अगर 2032 तक भी अचीव कर ले तो भी ये जो 1 बिलियन रेवेन्यू है दोस्तों, ये भी बहुत बड़ा नंबर है। मतलब अभी के परफॉर्मेंस को देखोगे तो 1400 करोड़ के इनकम, तो यहाँ से भी मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव एक्स तो आराम से आपको देखने को मिलेगा। मतलब 1 बिलियन मतलब 8000 करोड़ के, तो अभी सिर्फ और सिर्फ 1400-1500 करोड़ के, मतलब फाइव एक्स तो ज़रूर देखने को मिल जाएगा 2030 तक। अभी ये 2024 है, रफली 6-7 साल, तो 7 साल में अगर कंपनी के, अ, इनकम फाइव एक्स होता है तो शायद से प्रॉफिट भी फाइव एक्स हो सकता है। अगर प्रॉफिट फाइव एक्स होता है तो स्टॉक प्राइस भी आपको इस लेवल से आपको फाइव एक्स होते देखने को मिल सकता है। तो अच्छी कंपनी, बट ये भी हमें क्वार्टरली बेसिस देखना पड़ेगा जिस प्रकार की कंपनी टारगेट लेके चल रही है कि 2031 तक 1 बिलियन रेवेन्यू को वो अचीव करेगा, तो उसी पाथ पे चल तो रहे कंपनी, तो इसलिए हमें क्वार्टरली बेसिस नंबर को भी फॉलो करना पड़ेगा कि कब तक कंपनी के नंबर पे हमें रिकवरी देखने को मिल रही है। तो अभी अभी लिस्टिंग हुआ, हार्डली तीन साढ़े तीन साल हुआ, बट फिर भी देखा जाए नेट 131% रिटर्न बना के दिया। बट ये उनके लिए जिन्होंने सिर्फ यहाँ पे बाय किया, बट जिन्होंने टॉप पे बाय किया वो तो पिछले पौने तीन साल से स्टॉक में लॉस में बने हुए हैं। तो अगर आप अभी तक बने हो तो बस इतना कहना चाहूँगा, अगर आपके पास आप, अगर आप बहुत बड़े रिटर्न कमाने के बारे में सोच रहे हो तो आपको इसके लिए इसमें लंबी अवधि होल्ड करनी पड़ेंगे। आप ये सोच रहे हो कि शॉर्ट टाइम होल्ड करोगे तो शॉर्ट टाइम में इसमें थोड़ा बहुत रिटर्न बन सकता है, जैसे 800 के स्टॉक 1000 पे पहुंच गया, 1000 1100 इस प्रकार के। बट अगर आप ये सोचो कि 800 के स्टॉक 8000 कैसे जाए, यहाँ से 10-10 गुना रिटर्न कैसे मिले, तो उसके लिए आपको बहुत ही लंबी अवधि होल्ड करने पड़ेंगे। लेकिन इतना पोटेंशियल इस कंपनी के अंदर ज़रूर है, क्योंकि मैनेजमेंट आशुतोष होता जी उनको अच्छी तरह से एक्सपीरियंस है कि एक IT company को कैसे ग्रो किया जाता है। है तो कंपनी दमदार, तो अगर आपके पास है बस इतना कहना चाहूँगा, कंपनी बिजनेस वाइज कोई ख़राब नहीं है, बहुत ही एग्रेसिवली काम कर रहा है। ऊपर से आपको बताया कि इस टाइम पे पूरे आईटी सेक्टर में हमें स्लो डाउन देखने को मिला डिमांड के, तो ये भी चीज़ें जब धीमे धीमे ठीक हो जाएगा, रेट कट होगा तो, तो इस कंपनी में भी आपको थोड़ा बहुत रिकवरी देखने को मिलेगा। बट एक्चुअल में अगर आप बहुत बड़े रिटर्न एक्सपेक्ट करके चल रहे हो तो उसके लिए आपको थोड़ा लंबी अवधि होल्ड करना पड़ सकता है। अच्छी कंपनी अगर आपके पास है आप इसमें ज़रूर बने रह सकते हो। अगला स्टॉक की बात करें तो ethos limited. So ethos limited की बात करें तो ये भी एक बहुत ही शानदार कंपनी है। हमें कल के दिन भी एक कमाल की तेजी देखने को मिला था, बट वो तेजी टिक नहीं पाए। और वैसे भी देखा जाए साल भर में इसने लगभग पौने दो सौ परसेंट की रिटर्न बना के दिया। अभी ये भी लिस्टिंग हुआ, जब से लिस्टिंग हुआ तब से स्टॉक को कवर करो, तब से लेकर अभी तक नियर बाई ढाई सौ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न बना के दिया। बहुत ही शानदार कंपनी और ये भी स्टॉक देखा जाए बहुत ही कम मौका देता है, तो फोकस बना के रखो। ज़रूरी नहीं है कि टॉप पे खरीदना चाहिए, अगर कभी अच्छे खासे डिस्काउंट मिले, अगर बाजार गिरेगा तो छोटी कंपनी इसमें भी अच्छे खासा प्रॉफिट बुकिंग आएगा, तब एंट्री ले सकते हो अगर आपको कंपनी अच्छी लगता है। अदरवाइज क्यू फोर के नंबर वेट कर लो, क्यू फोर के नंबर अगर आपको अच्छे लगे चाहो तो उस नंबर देखने के बाद भी चाहो तो अपना फ्रेश एंट्री ले सकते हो। आखिरी स्टॉक की बात करें तो वायरे रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजी लिमिटेड, अगर हम कल के दिन की भी बात करें तो सेम बहुत ही शानदार रैली देखने, मतलब एक शानदार सर्किट देखने को मिला था पाँच परसेंट के।
सिक्स मंथ की बात करें तो फोर सेवेंटी एट परसेंट की रिटर्न, साल भर में देखोगे तो थाउजेंड परसेंट और पाँच साल में देखोगे तो इसमें तो आपको ज़्यादा रिटर्न रिटर्न देखने को मिल जाएगा, लगभग फोर्टी एट थाउजेंड परसेंट से भी शानदार, मतलब उससे भी ज़्यादा तेज़ी। तो स्टॉक में जो और भी लगातार तेजी आ रही है उसके पीछे का और एक रीज़न है कि हाल ही में कंपनी ने वन स्टो हमें फाइव का स्पीड भी अनाउंसमेंट करते हुए देखने को मिला था। इसके चलते आपको ब्लाइंडली बिल्कुल भी नहीं खरीदना है, अच्छे स्टॉक के साथ रहोगे तो ऐसे कॉर्पोरेशन आपको उन अच्छे स्टॉक में फ्यूचर में देखने को मिल सकता है।